कहते हैं अधिक सयानो जाए ठगानो, वही हाल हो रहा है पाकिस्तान का। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में अब बहुत बड़ी तख्ता पलट और हड़कंप सा मचा हुआ है। क्या ये देश अब martial law से कुछ चंद घंटे ही दूर है? जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो दुनिया भर में दो तस्वीरें इस वक्त बहुत हलचल मचा रही हैं। पाकिस्तान में ये तस्वीर जिसमें बाल्टी में बंद है कोई बड़ा नेता, तो वहीं दूसरी तरफ भारत की ये तस्वीर आखिरकार किससे मिल रहे हैं भूटान के राजा, जो टेंशन दे रहा है चीन को। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान में इस वक्त अब भिड़ने को तैयार है सुप्रीम कोर्ट भी। हमने आपको बताया था कि इस तरीके से पाकिस्तानी संसद में एक बदलाव आया था। कहते हैं ना, आठ जुलाई है नौ है हुक्का, फिर भी है थुक्कम थुक्का, वही वाला हाल हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि आप मई में चुनाव कराओ, जिसके बाद शहबाज शरीफ ने संसद में एक प्रस्ताव ला दिया और एक कानून बना दिया कि तुम अपनी जगह पे रहो, स्वतः संज्ञान लेने वाली कोशिश मत करो, मतलब खुद से ज्ञान बांटने की कोशिश मत करो। हुआ ये था कि कोर्ट ने स्वतः संज्ञान ले लिया था, मतलब खुद से इंटरेस्ट ले लिया था इस मामले में कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कब कराना है चुनाव, और कोर्ट ने कहा था कि मई महीने में कराओ, जिसके बाद शहबाज शरीफ सरकार ने कहा था कि हमारे पास अभी पैसा नहीं है और हम मई में नहीं करा सकते, हम अक्टूबर में कराएंगे। कहा इसलिए जा रहा है कि इस वक्त इमरान खान का बोलबाला है, अगर इस वक्त चुनाव होता है तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से इमरान खान की पार्टी जीतेगी। कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ ने पूरा प्लान बनाया कि किस तरीके से अक्टूबर तक धकेल दो, अब जब समय बीतेगा तो उसके हिसाब से देख लेंगे बाद में क्या होगा। पर कोर्ट ने कहा कि नहीं, तुम्हें करवाना होगा मई में। अब यहाँ से असली वाला टेंशन शुरू हुआ। इसलिए असली वाला टेंशन शुरू हुआ कि जैसे ही कोर्ट ने यह फैसला दिया है मंगलवार को और चुनाव आयोग को कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो तुमने बाद में चुनाव कराने का फैसला किया है वो अमान्य है और आपको कराना होगा अप्रैल से पंद्रह मई के बीच में। जैसे ही ये आदेश आया, ये इमरान खान के लिए बहुत बड़ी खुशी है तो पीएम शहबाज शरीफ के लिए बहुत बड़ा झटका है। अब स्थिति क्या हो गई आपको बता दें, अब स्थिति ये हो गई है कि सरकार कह रही है कि हम नहीं मानेंगे सुप्रीम कोर्ट की, और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि ये हमारा फैसला है, तुम्हें मानना है। और इसका तीसरा मतलब क्या है? इसका तीसरा मतलब ये है कि दोनों में से कोई भी एक दूसरे की मानने को तैयार नहीं है और इसलिए यहाँ पर अब martial law लगेगा, ये तय होता दिख रहा है, जिसकी आशंका बिलावल भुट्टो ने भी जारी की थी और इमरान खान ने भी जारी की। ऐसी स्थिति हो गई है पाकिस्तान की।
सुप्रीम कोर्ट, सेना और सरकार तीनों लड़ रही है। खैर, जहाँ जड़ें मजबूत नहीं होती है वहाँ कुछ इसी तरीके का होता है, ये तो तय है और साफ दिख रहा है कि यहाँ पर अब सेना का शासन होने जा रहा है। ये तो रही कोर्ट की बात। अब जरा इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में कोई एक शख्स है, कोई एक बड़ा नेता है, जिस नेता को बाल्टी पहनाकर इसे ले जाया जा रहा है। इस बाल्टी के अंदर कौन है तो आपको बता दें, इस बाल्टी के अंदर है कटोरा खान, यानी कि इमरान खान। मन में ख्याल आएंगे कि हो क्या रहा है ये, तो आपको बता दें ये बुलेट प्रूफ बुरखा या बुलेट प्रूफ बाल्टी है और ये सुरक्षा दिया जा रहा है इमरान खान को। ये इमरान खान की जेड श्रेणी सुरक्षा है। जरा देखिए, इस दौरान सुरक्षा में लगे पुलिसकर्मी कंधे के पीछे बुलेट प्रूफ बैलिस्टिक शील्ड लटकाकर चलते नजर आए हैं। इन्होंने चारों तरफ घेरा बना लिया है और एक बुलेट प्रूफ बाल्टी से इनके सर को ढक दिया गया है। वैसे देखने के लिए दो छोटे-छोटे छेद हैं। और इस वीडियो को जारी किसने किया है? इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसे शेयर किया है। दरअसल इमरान खान को कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट में पेश होने के बाद इनके जमानत को बढ़ा दिया गया। ये जेड श्रेणी की सुरक्षा थी जो इमरान खान को दिया गया कोर्ट में हाजिर होने के लिए। दरअसल पहले भी इमरान खान को टपकाने के लिए कहा जाता है कि वजीराबाद में लॉन्ग मार्च के दौरान हमला हुआ था। उस वक्त कंटेनर पर खड़े होकर इमरान खान भाषण दे रहे थे और दाएं पैर में गोली लगी थी। इस हमले में इमरान खान की जान बाल-बाल बच गई थी। अब कई बार इमरान खान खुद भी कह चुका है कि पाकिस्तान की सरकार उसकी हत्या करवाना चाहती है और इसके लिए बहुत बवाल भी कट गया है। जब अरेस्ट करने के लिए पाकिस्तानी पुलिस पहुंची थी तो बहुत जनता का हुजूम भी खड़ा हो गया था, समर्थकों का हुजूम भी। यहाँ तक कि स्थिति ऐसी हो गई थी कि आंसू गैस और न जाने कौन-कौन गैस छोड़े जाने लगे थे। इमरान खान ने तो यहाँ तक कह दिया है कि उसकी हत्या करवाने के लिए जरदारी ने आतंकवादियों को पैसे तक दे दिए हैं। वैसे बात करें तो इस वक्त इमरान खान काफ़ी पॉपुलर हो गया है पाकिस्तान के अंदर और ऐसे में जो उसके दावे हैं कि उसे मरवाने के लिए कोशिश हो सकती है, इसमें गलत भी नहीं हो सकता है। हो सकता है कि ऐसा कुछ हो जाए, पाकिस्तान का इतिहास भी रहा है इस तरीके का। खैर, इनकी जेड श्रेणी की सुरक्षा तो देखते हुए बन रही है। जहां एक तरफ पाकिस्तान में ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक तस्वीर भारत की भी है जो चीन के अंदर हड़कंप ला रही है। दरअसल भूटान के राजा आए हुए हैं भारत, ये हमने आपको बताया है। और इनके आने से पहले भूटान के पीएम ने एक ऐसा विवादित बयान दे दिया जिसका फायदा उठा लिया चीन ने, और चीन ने फिर ये कहना शुरू कर दिया कि डोकलाम सिर्फ मेरा है।
खैर, कहते हैं कुल्हाड़ी पे पैर मारना, पर यहाँ भूटान के राजा ने, भूटान के पीएम ने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारी है। अब China की नज़र थी कि भारत के साथ जो भूटान के राजा मीटिंग करते हैं उसमें क्या होता है। PM Modi के साथ मीटिंग पर बहुत ज़्यादा नज़र। हालांकि भूटान के राजा जब आए तो इन्होंने डॉक्टर एस जयशंकर, हमारे विदेश मंत्री, राष्ट्रपति, इन सब से मुलाकात की, भारतीय PM Modi से भी मुलाकात की। और कहा जाता है कि PM Modi से जो बातचीत हुई उस बातचीत में डोकलाम से लेकर व्यापार तक हर चीज़ की बातचीत हुई। कैसे हम संबंधों को बढ़ा सकते हैं, कैसे हम कई प्रोजेक्ट को शुरू कर सकते हैं। जैसे एक बड़े प्रोजेक्ट की घोषणा भी हुई जो रेलवे का प्रोजेक्ट है। वैसे चीन इससे बिल्कुल भी खुश नहीं होगा। पर इन सब के अलावे एक मुलाकात जो चीन को बहुत ज़्यादा टेंशन दे रही है और वो मुलाकात है भारतीय एनएसए अजीत डोभाल के साथ। ये जो तस्वीर देख रहे हैं आप, ये शख्स कोई और नहीं है बल्कि भारतीय एनएसए हैं जिनसे खास तौर पर भूटान के राजा मिले। यानी भारत के तीन pillar doctor S Jaishankar, doctor S Jaishankar, Ajit Doval और PM Modi से मिल चुके हैं भूटान के राजा। इसका मतलब है कि बहुत जल्द कुछ अलग ही नज़ारा देखने को चीन को मिलने वाला है। खैर, चीन की धड़कनें बढ़ी हुई है। वैसे आपको क्या लगता है, भूटान के साथ अपने मसलों को हल कर लेगा भारत या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के साथ।